अभी हाल ही में आपने देखा कि कर्नाटक में आपके विधानसभा चुनाव थे और आपने देखा है कि कांग्रेस को, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को बहुमत मिला और आप देखेंगे कि मुख्यमंत्री अब उन्हीं का तय था, जिसे बहुमत मिलेगा उसी का मुख्यमंत्री बनेगा। तो सिद्धारमैया को मुख्यमंत्री अगला बनाया जाना तय है। कहां का? कर्नाटक का। तो कर्नाटक के अगले मुख्यमंत्री कौन है? सिद्धारमैया। इन्हें आप लोग अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे। एक बार पहले कर्नाटक के बारे में जान लीजिए, उसके बाद मुख्यमंत्री पद के बारे में जान लीजिए, किस तरह से इसकी नियुक्ति होती है, कितना कार्यकाल रहता है इसका। फिर हम लोग सिद्धारमैया साहब के बारे में बात करेंगे। देखिए, ये हमारा प्यारा भारत है, इसमें आप देखेंगे ये आपको कर्नाटक देखने को मिलेगा। बेंगलोर इसकी राजधानी है। 1 नवंबर 1956 में इसे राज्य बनाया गया था। इसकी सीमा गोवा, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरल से लगती है। और विधानसभा में आप देखेंगे कितनी सीटें हैं, 224 सीटें आपको देखने को मिलेंगी। विधान परिषद भी है जिसमें 75 सीटें हैं। राज्यसभा में 12 सीटें हैं, लोकसभा में 28 सीटें हैं। और इसका क्षेत्रफल कर्नाटक का 1,91,791 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अब बात आती है मुख्यमंत्री पद की। किसकी? मुख्यमंत्री पद की। तो आप लोगों को बता दूं कि जिस पार्टी को बहुमत मिलता है उनके विधायक दल में से एक को आप देखते हैं कि विधायक दल का नेता चुन ला-, चुन लिया जाता है और फिर वो जाता है राज्यपाल के पास कि साहब जी हमें बहुमत मिल चुका है, हमें मुख्यमंत्री बनाया जाए। और राज्यपाल क्या करता है कि अनुच्छेद 164 का उपयोग करते हुए उसे मुख्यमंत्री नियुक्त कर देता है, क्योंकि आर्टिकल अनुच्छेद 164 में कहा गया है, प्रावधान किया गया है कि मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल करेगा। और विधानसभा चुनाव में पार्टी के एक बहुमत प्राप्त नेता को राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त किया जाएगा। और याद रखिए यहां एक और बात, ऐसा व्यक्ति भी आप देखते हैं कि मुख्यमंत्री बन सकता है, मंत्री बन सकता है, जो ना तो आपका विधानसभा का और ना ही विधान परिषद का सदस्य हो, लेकिन उन्हें उसे 6 महीने के भीतर विधानसभा या विधान परिषद का सदस्य बनना होता है। ये आप लोग याद रखिएगा। अगर हम लोग मुख्यमंत्री के कार्यकाल की बात करें तो सामान्यतः आप लोग देखते हैं कि 5 साल का रहता है टर्म, 5 साल का कार्यकाल रहता है, लेकिन बहुमत ना रहने पर पहले भी आप देखते हैं कि हटाया जा सकता है। तो मुख्यमंत्री के अगर हम लोग कार्यकाल की बात करें तो कोई निश्चित कार्यकाल नहीं है, उसे बहुमत जब तक रहेगा तब तक वो मुख्यमंत्री के पद पर बने रहेगा। वह राज्यपाल के प्रसाद पद, प्रसाद पर्यंत पद धारण करता है और राज्यपाल द्वारा उसे तभी बर्खास्त नहीं किया जाएगा जब विधानसभा में बहुमत उसे ना बचा हो उसके पास। उससे पहले अगर बहुमत है उसे तो उसे बर्खास्त नहीं किया जाएगा, ये आप लोग याद रखिएगा। और वास्तविक शक्तियां आप सभी जानते हैं राज्य में किसके मुख्यमंत्री के पास होती हैं, नाम मात्र की शक्तियां किसके पास होती हैं, राज्यपाल के पास होती हैं।
कांग्रेस की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि एक पुराना राजनीतिक दल है। 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी में इसकी स्थापना हुई थी और इसके पहले अध्यक्ष डब्ल्यू सी बनर्जी, व्योमेश चंद्र बनर्जी थे और इसके संस्थापक ए ओ ह्यूम थे। सिद्धारमैया का जन्म 12 अगस्त 1948 को मैसूर में हुआ और इनके पिता का नाम सिद्धाराम गौड़ा और इनकी माता का नाम बोरामा गौड़ा। और आप देखेंगे इनकी शिक्षा की अगर हम लोग बात करें तो मैसूर यूनिवर्सिटी से इन्होंने हासिल की है वकालत की डिग्री और इन्होंने अपनी ग्रेजुएशन की मैसूर यूनिवर्सिटी से पूरी की और सिद्धारमैया ने पहले बीएससी की डिग्री हासिल की। बाद में आप देखिए इन्होंने लॉ किया। हालांकि सिद्धारमैया के माता पिता चाहते थे कि वह डॉक्टर बने, लेकिन उन्होंने वकालत चुनी और वकालत छोड़ने के बाद उन्होंने सिद्धारमैया ने राजनीति में कदम रखा। इनकी पत्नी का नाम पार्वती सिद्धारमैया। इनके दो बेटे, एक राकेश जिसकी मृत्यु आप देखिए 2016 में हो गई थी और यतेंद्र जो चिकित्सक हैं। आप देखेंगे राजनीतिक यात्रा देखें, राजनीतिक सफर देखें इनका। राजनीति में आने के पहले ये वकालत और वकालत और शिक्षक भी रहे हैं। 1977 में जॉर्ज फर्नांडिस के साथ लोक थाला पार्टी में शामिल हुए और फिर आप देखेंगे कि उन्नीस सौ तिरासी में समुद्रेश्वरी विधानसभा क्षेत्र से विधायक बने। और अगर आपको विधायक बनना है तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए, अधिकतम उम्र की कोई सीमा नहीं रखी गई है। और विधायक का चुनाव डायरेक्ट जनता यानी कि मतदाताओं के द्वारा होता है। और अगर आप लोग 18 साल के हो चुके हैं तो आपका वोटर सूची में नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग वोट डालने भी जाते होंगे। फिर आप देखिए 1985 में उसी निर्वाचन क्षेत्र से फिर से निर्वाचित हुए और पशुपालन और पशु चिकित्सा सेवा मंत्री बनते हैं। उन्नीस सौ नवासी में विधानसभा चुनाव में एम राजेश राजशेखर मूर्ति से हारे। फिर आप देखिए उन्नीस सौ बानवे में जनता पार्टी के महासचिव बनते हैं। फिर उन्नीस सौ चौरानवे में उप मुख्यमंत्री के रूप में चुने जाते हैं। देखिए संविधान में उप मुख्यमंत्री का कोई पद नहीं होता है, वो तो क्या रहता है कि दो बराबर कद के कोई नेता है तो एक को मुख्यमंत्री बना दिया जाता है, दूसरे को उप मुख्यमंत्री बना दिया जाता है। फिर आप देखिए उन्नीस सौ छियानवे में कर्नाटक के उप मुख्यमंत्री बने। उन्नीस सौ निन्यानवे में उन्होंने जनता पार्टी छोड़ दी और एक नई पार्टी की शुरुआत की। 2004 में कर्नाटक के उप मुख्यमंत्री के रूप में फिर से चुने गए वो। फिर आप देखिए 13 मई 2013 को कर्नाटक के मुख्यमंत्री के रूप में इन्होंने शपथ ली थी, यानी कि पहले भी मुख्यमंत्री रह चुके हैं। 2018 में दो निर्वाचन क्षेत्र यानी कि चाम, चामुंडेश्वरी और आप देखेंगे कि बादामी के कर्नाटक विधानसभा चुनाव लड़ा, लेकिन बादामी से केवल चुनाव जीता था, एक जगह से हार गए थे। और 2023 में आप देखिए सिद्धारमैया वरुणा से जीते और नौवीं बार ये विधायक बने हैं। तो ये इनका राजनीतिक सफर रहा है, अब मुख्यमंत्री बन रहे हैं। तो इनकी एक शॉर्ट Biography आप लोग कह सकते हैं। और किसी के बारे में बात करनी हो, किसी के बारे में जानने की दिलचस्पी हो तो आप उसका नाम बता सकते हैं, उसके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है।